दोस्तों किड्नी की बिमारी में chronic kidney disease सबसे गंभीर बिमारी है क्योंकि एलोपेथी में इस बिमारी को खतम करने की कोई दवाव लब्द नहीं है पिछले कई सालों से इस रोक के मरीजों की संख्या काफी मातरा में बढ़ चुगी है आपको यह जानकर हैरानी होगी कि दस मैंसे एक इनसान को kidney की बिमारी होती है और इसके मुखे कारण है diabetes, high blood pressure, पत्री और ऐसे ही कुछ और कारण तो आखिर chronic kidney disease क्या है? इस प्रकार के kidney disease में kidney खराब होने की प्रक्रिया बहुत ही धीरे होती है जो महीनों या सालों तक चलती है शरीर में serum creatinine का स्थर धीरे धीरे बढ़ने लगता है तो kidney की शमता धीरे धीरे कम होने लगती है एक प्रकार का test जिसे EGFR कहा जाता है उससे kidney के खराब होने का स्थर अराम से पता किया जा सकता है इससे ये भी पता चलता है कि kidney की बिमारी काफी बढ़ चुकी है या भी normal step बढ़ी है अगर किसी मरीश को लंबे समय तक kidney की कोई बिमारी हो जाए तो इसकी kidney बिल्कुल छोटी हो जाती है और काम करना बन कर देती है बड़े दुकी बात ये है कि एक किसी भी दवा, operation, अत्वा डालेसेस से ठीक नहीं कि जा सकती CKD में भी kidney थोड़ा थोड़ा काम करती रहती है पर कुछ समय बाद ये अपना काम पूरे रूप से करना बंद कर देती है अगर chronic kidney disease शुरुवाती स्थेज में पता चल जाए तो दवा दे कर और खाने में परहेज करकर इसे कंट्रोल किया जा सकता है chronic kidney disease में मरीज की दोनों kidney धीरे धीरे खराब होने लगते है जब kidney 90% से ज़्यादा खराब होती है तो वो पूरी तरह काम करना बंद कर देती है तब उसे end stage renal disease कहा जाता है इस अवस्था में सही दवा और परहेज के बावजूद मरीज की तबियत बिगरती जाती है और उसे बचाने के लिए हमेशा नियमेत रूप से डालेसिस और बाद में kidney transplant की ज़वरत पड़ती है तो आखिर chronic kidney disease के मुख्य कारण क्या क्या है सबसे पहले नमबर पर है diabetes आपको जानकर दुख होगा कि chronic kidney disease के 30-40% patient diabetes के मरीज होते है Diabetes chronic kidney disease का सबसे महत्वपूर्ण एवम गंभीर कारण है इसलिए diabetes के हर मरीज को इस रोग पर पूरी तरह से control रखना काफी ज़रूरी है नमबर दुपे है high blood pressure CKD के 30% और मरीज high blood pressure की वज़े से अपनी kidney खो देते हैं लंबे समय तक अगर आपके खून का pressure ज़ादा रहे तो kidney पर ज़्यादा pressure पढ़ने के करण kidney फेल हो जाती है नमबर 3 पर है glow merular की विमारी जिसमें आपके kidney का filter खराब हो जाता है जिसके kidney काम करनी बंद हो जाती है इससे आपके हाथों में और शरी में सूजनाने लगती है और धीरे धीरे kidney काम करना बंद कर देती है नमबर 5 पर है दर्द मिटाने वाली दवाईयां खाना ये दवाईयां kidney को खून चाने में दिक्कत करने लगती है जिससे kidney पर pressure बढ़ने लगता है और kidney हो जाती है फेल अगर इन में से किसी भी कारणों से kidney fail हो जाए तो इसका एलोपैथी में कोई इलाज नहीं पर घबराने की कोई बात नहीं आयरवेद है ना? चली जानते हैं कर्मा आयरवेदा के बारे में इसने पिछले कई देश्कों से अपने आयरवेदिक ग्यान दवरा कई हादर पेशेंटों को ठीक करके दिखा दिया है यहां डॉक्टर पुनी धवन और उनकी टीम हर रोज ना जाने कितने किड्नी के पेशेंट्स को ठीक कर देते हैं चली मिलते हैं कैसे ही पेशेंट्से तो सब्सकारगाहम जो फस्ट पानी सरेंटीमेंट जैसे फिर्फन करम पानी से सिखना यह सकंथ यह तो नहीं हुआ इससे को मैं गान्द को बगते ही कि गभ्र ड़े कि तो गंगरा में लेगेगे हैं अवहुर्ण Gamla在無gewam wakasachachop जो आउन मेला उससे कुह ऐसे मतड़ा तो फिर मैं आपको नाम पिर मैं तुना पिर लें आपको सुना पेरे की आपको से लिए नाम पेरे पने लाम ने मैं दिवास से निकल भागना आदा चाहने में लाक्ती में नाहीं उढ़ा है कि आपक नाम हो चुने और फाइड कर दीन था आपके सुबा बास वोर्डिम में आपके बस्केड़ या आने के बाद में आपको साथ से पदरेंगे इस Cayman तो बहुत अच्छे से रिजल्ट्स आया बहुत अच्छा है आपके यह कौन है यह बिटा है काफी पहले से काफी अच्छा आपके अच्छा के श करूभानी से तीन दीन में और बच्चा फुछ से उफने लगा हुआ चाह पाँ वाज्वाशों दीन से तो फुछ से बेट से उतरके फुछ वाश्डों में से जाने लगा हुआ तो तो देखा आपने कैसे कर्मा आयर विदा के इलाज ने इस पेशेंट की जिन्दगी वदल डाली अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आप शारे रिख हैल्ड से जोड़े और वीडियोस देख सकें मिलते हैं अगले वीडियो में हेल्दी रहें, खुश रहें अगर आप भी किड्नी डालेसिस पर हैं और बचना चाहते हैं इस पेनफुल प्रोसीजर से तो आप भी डॉक्टर पुनी धवन से संपर कर सकते हैं हमारा पता है हमारे फोन नंबर से 098-7171-2050 हमारी एमेल आइडी है अधिक जानकारी के लिए आप हमारी विबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं